गुड इवनिंग सभी प्यारे बच्चों को। तो इस समय जितने भी बच्चे हमारे जो कि रेगुलर हमारी क्लासेस में आते हैं उन सभी का मैं वेलकम करता हूं। और साथ ही साथ बेटा ये भी आशा कर रहा हूं कि आप सभी हमारे जितने भी बच्चे हैं ना सब बढ़िया होंगे, घरों में सुरक्षित होंगे। ठीक है, तो बच्चे जो हैं वो हमारे साथ जुड़ रहे हैं, इससे बढ़िया बात और क्या हो सकती है। तो बच्चों के वही कुछ बेसिक चीजें, गुड इवनिंग भैया, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप? तो भैया सभी को बोल देता हूं गुड इवनिंग, और मैं एकदम बढ़िया हूं, एकदम फर्स्ट क्लास हूं। इसी के साथ साथ एक बहुत ही बढ़िया चीज जो मैं बताने वाला हूं वो है कि भैया आज हमारा ये जो फ्रांसीसी क्रांति है इसका लास्ट लेक्चर है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम अभी इसके क्वेश्चन आंसर्स नहीं करेंगे, तो उसके बारे में भी देख लेंगे, चर्चा कर लेंगे, क्वेश्चन आंसर्स भी हमको करने हैं। ठीक है, वो एक अलग क्लास में हो जाएगा, यानी कि आपकी जो नेक्स्ट क्लास होगी उसके अंदर। अब फ्रांसीसी क्रांति क्योंकि आज हमें खत्म करना है तो हमारे पास टॉपिक बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। ठीक है, इसी के साथ साथ एक बच, कई बच्चे ना मैंने कमेंट्स वगैरह बच्चों के देखे तो उसमें बच्चे पूछ रहे हैं भैया कोई गाइडेंस सेशन ले आओ जिस गाइडेंस सेशन में हमें ये पता चल जाए कि हम स्कूल को और ऑनलाइन क्लासेस को साथ साथ किस प्रकार से मैनेज कर सकते हैं, है कि नहीं है? इस तरीके के डाउट्स बच्चों के हैं। भैया अगर बाकी बच्चे भी है ना इस तरीके का डाउट सेशन चाहते हैं तो आप लोग कमेंट्स में बता सकते हो कि भैया हमें इस तरीके का एक डाउट सेशन आप दे दीजिए। चलिए, और एक काम ही क्यों ना करते हैं, आज की क्लास में ही ये एक बहुत मेजर दिक्कत आ रही है अब, क्योंकि अब अधिकतर स्कूल जो हैं वो ओपन हो चुके हैं। साथ ही साथ दिक्कत क्या आ रही है कि आपको ऑनलाइन क्लासेस को साथ साथ मैनेज करने में काफी स्ट्रगल उठाना पड़ रहा है। तो चलिए भैया करते हैं, पढ़ाई पर फोकस रहेगा फुल, बीच में गाइडेंस सेशन भी आपको मैं दे दूंगा। ठीक है, बीच में गाइडेंस सेशन भी आपको मिल जाएगा और पढ़ाई भी हम लोग कर लेंगे, तो दोनों चीजें हमारी आ जाएंगी इसके अंदर। अब करना क्या है, ज्यादा सीधे चल के क्लास शुरू कर देते हैं। और भैया आज फाइनली आप लोगों का जो सस्पेंस है वो खुलने वाला है भैया, यानी कि महिलाओं की क्रांति के बारे में हम अब बात करने वाले हैं। शुरू करने से पहले यदि कोई बच्चा ऐसा है जिसको महिलाओं की क्रांति या इस पूरे की पूरे चीजों के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है तो वो हमें कमेंट्स में भैया बता देगा, हम बाद में कमेंट्स को चेक कर लेंगे। ठीक है, तो बिल्कुल एक्टिव रहना है, किसी भी बच्चे को हिम्मत नहीं हारनी है, सब कमेंट्स में फुल टू एक्टिव रहेंगे। अपनी इस क्लास को शुरुआत से लेके लास्ट तक पूरा देखेंगे।
ठीक है, चलिए अब कमेंट्स वगैरह जो आप लोग कर दीजिएगा, मैं चेक कर लूंगा, जैसा भी कुछ फीडबैक कुछ होगा तो मैं देख लूंगा। अब केवल और केवल पढ़ाई होगी और भैया कुछ नहीं होगा। क्यों पढ़ाई होगी? क्योंकि गांधी जी कहकर गए थे कि पढ़ाई करिए, ऐसा ही कहा था ना गांधी जी ने कि भैया पढ़ोगे लिखोगे तो क्या बनोगे, नवाब बनोगे, और खेलोगे कूदोगे तो फिट बनोगे। खराब नहीं बोलना है कभी भी, कभी भी खेल कूद को खराब नहीं बोलना है। हमने ये पूरी की पूरी लाइन ही चेंज कर दी है, है ना। बोलते थे कि खेलोगे, क्या कहते हैं, पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब और खेलोगे कूदोगे तो हो जाओगे खराब। इस तरीके की एक लाइन थी जिसको हमने चेंज कर दिया है और हम कहते हैं पढ़ोगे लिखोगे तो नवाब बनोगे ही, लेकिन अगर आप खेलोगे कूदोगे तो उन दोनों चीजों से भी आप फिट बनोगे, आप फिट होगे, शरीर आपका बढ़िया रहेगा। तो कायदे से दोनों चीजें साथ साथ चलनी चाहिए। अब आते हैं हमारी महिलाओं की क्रांति पे, यानी कि भाई जो रिवोल्यूशन था, है ना, विमेंस रिवोल्यूशन जो था, उसके बारे में हमें बात करनी है। अब शुरुआत हमें करनी है कहां से, क्रांति से ही शुरुआत करनी है, तो भैया वहीं से करते हैं। क्रांति के बावजूद महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं मिल रहा था, तो ये चीज हमने हमारी शुरुआत से ही देखी है ना। शुरुआत से हमने इस चीज को पाया कि यार जब हमारे स्टेट वगैरह, तीनों स्टेट थे, प्रथम द्वितीय तृतीय, तृतीय स्टेट में तीन समूह थे, इसके समय पर भी जब लुई सोलहवां जब शासक था तो महिलाओं को तो वोट देने का अधिकार था ही नहीं। अच्छा, महिलाओं की तो दूर की बात कीजिए आप, तृतीय वर्ग को वोट देने का अधिकार नहीं था। समझे कि नहीं समझे? अब क्योंकि नहीं था अधिकार, चलिए भैया कोई बात नहीं, संविधान आया। संविधान आने से सक्रिय और निष्क्रिय, यानी कि जो सक्रिय हैं एक्टिव हैं और जो एक्टिव नहीं है, इनके बीच में इन्होंने एक डिवीजन कर दिया या इनको इन दो श्रेणियों में बांट दिया। अब इनको इन दो श्रेणियों में जब बांटा तो जो सक्रिय थे ये वे थे जो कि अपने महीने की कुल आय का तीन दिन का हिस्सा टैक्स के रूप में दे रहे थे। अब अगर ये दे रहे थे पैसे तो आप वोट भी दे रहे हो, तो कायदे से ही यहाँ पे इन्होंने नागरिकता को ही खरीद लिया, है ना, नागरिकता को आपने खरीद लिया, पूरा की पूरा प्रोसेस हुआ, तो यहां से ये चीज हमें क्लियर हो गई। चलिए भाई कोई बात नहीं। अब क्योंकि नागरिकता को खरीद लिया गया, उसके बाद क्या हुआ, तब भी वोट देने का अधिकार नहीं मिला महिलाओं, चलिए कोई बात नहीं। उसके बाद कहानी आगे बढ़ती है और हमारा क्या कहते हैं रोबेस्पियर, मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर के बारे में हमने पढ़ा। अब मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर जब आया तो उसके आने के बाद क्या चीज हुई, उसके आने के बाद ऐसा लगा कि यार शायद अब भी महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिल जाएगा, लेकिन ऐसा फिर भी नहीं हुआ, यानी कि महिलाओं को वोट देने का अधिकार उसके बाद भी नहीं मिला। चलिए समाज में उनकी स्थिति में कोई बदलाव नहीं हुआ। अब अगर किसी को वोट देने का ही अधिकार नहीं है, किसी को ये चुनने का अधिकार नहीं है कि जो उनका शासक होगा या जो सरकार बनाएगा वो कौन हो सकता है, तो इसका मतलब क्या है कि भैया आपका काम कुछ नहीं है, आप अपना समाज में रहिए, परिवार की सेवा करिए, अपना खाना पीना करिए, जो जरूरत की चीजें एक दो चीजें कर लीजिए और अंत में आप मर जाइए। बस इतना एक तरीके से शॉर्ट में अगर मैं कहूं तो यही आपका काम है। इस तरीके की एक, एक जो इमोशन है, भाव जो है वो निकल कर आ रहा है। समाज में अपनी पहचान बनाने के उद्देश्य से महिलाओं ने फ्रांस के विभिन्न शहरों में लगभग 60 क्लबों की स्थापना करी। उनमें से सभी या सबसे मशहूर क्लब का नाम था the society of revolutionary and republican women. कितना बढ़िया नाम है। महिलाएं पुरुषों के समान राजनीतिक अधिकार की मांग करती थी, लेकिन 1791 के संविधान ने उन्हें निष्क्रिय नागरिक की श्रेणी में रखकर उनको निराश कर दिया। अब इसको शॉर्ट में कैसे बनाया जाए, तो सबसे बढ़िया तरीका है चीजों को याद करने का कि हम लिखें यहां पर महिलाओं की क्रांति कैसे। महिलाओं की क्रांति, अब महिलाओं की क्रांति के बारे में जानना है तो सबसे पहला स्टेप क्या है, कारण क्या था, वोट का अधिकार नहीं। मांग क्या थी इनकी, नोट करते हुए चलोगे भाई सारे बच्चे जितने भी इस समय मेरी क्लास को देख रहे हैं, मजे से बढ़िया से नोट करते हुए चलना है। इससे ज्यादा शॉर्ट में शायद कोई और नहीं करवा पाएगा, और करवाएगा तो वो इंपॉर्टेंट चीज छोड़ देगा। तो भैया आ जाओ और नोट कर लो। और जैसे जैसे आप नोट करते रहो ना, थोड़ा सा एक्टिव होना चाहिए कमेंट्स के अंदर, थम्स अप देते रहा करो बीच बीच में कि आहा सर भैया मजा आया, समझ आ रहा है। इस तरीके के कमेंट्स कंटिन्यूस करते रहा करो। उससे क्या होता है, उससे जो नए बच्चे आप लोगों के साथ जुड़ते हैं उन नए बच्चों को ऐसा लगता है कि यार वाह बच्चे हैं यहाँ पर, मतलब बच्चों को मजा आ रहा है। अब अगर आप पढ़े हो, यूं बैठे हुए हो कि आ ठीक है भैया नोट कर लेंगे, तो भैया क्या होगा उससे, जो बच्चा आएगा दूसरा वो भी यूं बैठ जाएगा, थोड़ी देर देखेगा इधर उधर, दीवार देखेगा, छत देखेगा, कभी इधर देखेगा, कभी क्लास की तरफ देखेगा, और फिर क्या करेगा कि मजा नहीं आ रहा है। अब चाहे मजा उसको उसकी गलती की वजह से ना आ रहा हो या आप लोगों की वजह से ना आ रहा हो, है ना, तो कमेंट्स में बढ़िया तरीके से एक्टिव रहा करो। मजा आता है, मजा आ रहा है सर, सर ये पॉइंट मुझे समझ आया, सर इस वाली बात को आप जरा थोड़ा सा और डिटेल में अगर कुछ किसी और तरीके से अगर आप समझा सकें तो मजा आया, है ना। और जो ये बीच में बच्चे आ जाते हैं कि गुरुजी आवाज नहीं आती है या ये होता है, तो इस चीज को छोड़ दो, है ना, इस चीज को रहने दीजिए कि आ, सर अटक रहा है कुछ, क्योंकि हमें पता है, हमें पता चल जाता है कि कब कौन सी क्लास क्या हो रही है, किसके साथ क्या चीज हो रही है, तो वो सब पता चल जाता है। प्लस इन क्लासेस में तो वैसे भी कोई चांस ही नहीं है अटकने का, तो ये वाली भी एक बेनिफिट हमारे पास आ जाता है, ठीक है। तो सबसे बढ़िया चीज क्या है भाई कि महिलाओं की क्रांति पढ़ रहे हैं, कारण था वोट का अधिकार नहीं था। मांग क्या थी इनकी कि सेम राजनीतिक अधिकार मिले, सेम पॉलिटिकल राइट्स, सेम राजनीतिक अधिकार जो पुरुषों को थी, जो मैन के पास थे, इस तरीके की इनकी मांग थी। अब हुआ क्या? हुआ ये कि अगर हम थोड़ा सा इतिहास में जाते हैं तो हम ये देख पाते हैं कि वोट देने का अधिकार महिलाओं को अब तक नहीं मिला। अब ऐसी स्थिति में महिलाओं ने क्या करा, महिलाओं ने पहचान बनाना, या यहां पे लिखते हैं एक और मांग इनकी, अपनी पहचान बनाना। पहचान कैसे बनेगी? पहचान बनाने के लिए इन्होंने 60 क्लब क्लब्स 60 क्लबों का क्लबों की शुरुआत की, जिसमें से जो हमारा सबसे पावरफुल क्लब था या जो सबसे बढ़िया क्लब था वो क्या था, the society of revolutionary and republican women. या इसको यहीं पे ही डाल देते हैं, इसको यहां लिखने की जगह ना काम करते हैं, इसको हम यहीं पे ही मेंशन करते हैं, जैसे द सोसाइटी ऑफ रिवॉल्यूशनरी, आप लोग अपनी नोटबुक में इसको साथ साथ नोट कर सकते हैं, एंड रिपब्लिकन विमेन। क्लियर है जी? हाँ, नए नए बच्चे आते हैं क्लास के अंदर हमारे, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक। अच्छा एक काम और करा करो भाई, साथ साथ थोड़ा सा और इंटरेक्ट इंटरेक्टिव लगे क्लास, थोड़ा सा लगे कि हाँ यार बच्चे एंजॉय करते हैं हमारी क्लासेस में, तो कोई नया बच्चा अगर क्लास में आता है, चाहे उसका नाम कोई भी हो, राम श्याम है ना, करण नाम हो, चाहे अंशु नाम हो, चाहे कोई नाम हो उस बच्चे का, कोई भी, आप क्या कर सकते हैं भैया, उस बच्चे का नाम डालिए और उसको बोलिए वेलकम, हमारी क्लास में आने के लिए शुक्रिया, और हम भैया ये हैं हमारे टीचर। अगर मान लीजिए कोई बच्चा लेट आता है तो इस तरीके के आप कमेंट्स को जो है ना वो करते रहा कीजिए। थोड़ा सा ऐसा लगता है कि यार आहा, मतलब बच्चे देखिए, एक बच्चा क्लास में कब टिकता है, दो चीज होती है। पहला, जब उसको क्लास में चीजें समझ आ रही हो, जो टीचर जो जो भी पढ़ा रहा है उसका समझ आ रहा है, बॉन्ड बन रहा है उनके बीच। दूसरा, अगर उसको अपने दोस्त यार मिल जाए वहां पर, तो भैया तो कुछ दोस्त वोस्त बनाओ, है ना, लेकिन पढ़ाई पर ध्यान रखना है। थोड़ा वेलकम कर दीजिए, सामने वाले बच्चे को अच्छा लगे, ये एक अच्छी आदत होती है और अच्छी आदतें सीख लेनी चाहिए। तो 60 क्लब्स की शुरुआत करी इन्होंने अपनी पहचान बनाने के लिए, जिसमें सबसे प्रमुख, सबसे फेमस जो क्लब था वो था, क्या कहते हैं, the society of revolutionary and republican women. अब हुआ क्या भाई, ये जो 60 क्लबों की शुरुआत थी, इनकी मांग यही थी कि अपनी पहचान बनाना, सेम राजनीतिक अधिकार जो मेन के पास थे वो प्राप्त करना। अब 1791 के संविधान ने उन्हें निष्क्रिय नागरिक की श्रेणी में डाल दिया, यानी कि इतना सब कुछ होने के बाद भी एक चीज नहीं हटी, वो थी क्या थी, ये इस तरीके से हम करेंगे तो यहां से हमें क्लियर हो जाएगी क्या चीज है। वो चीज है कि ये सब कुछ होने के बाद भी जब हम बात करते हैं कब की, 1791 की बात करते हैं, तो 1791 में संविधान आया था, आया था कि नहीं आया था? संविधान आया, बट संविधान में महिलाओं को निष्क्रिय नागरिक घोषित किया। क्या घोषित करा? निष्क्रिय नागरिक। तो बेसिकली यहां से अगर हम इसको बिल्कुल एकदम शॉर्ट में लिखना चाहें या ये समझाना चाहें कि एग्जैक्टली हुआ क्या, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि जो ये सारी चीजें हो रही थी, जितनी घटनाएं हमारी यहाँ हो रही थी, ये अच्छा निष्क्रिय से तात्पर्य अगर कोई बच्चा पूछ रहा है या समझने की कोशिश कर रहा है इस शब्द को, तो बेटा निष्क्रिय शब्द से तात्पर्य होता है कि एक तरीके से ऐसी चीज जो कि सक्रिय नहीं है अब, या जो कि जीवित नहीं है, है ना, जो कि कोई मूवमेंट नहीं कर रही है। समझ रहे हो इस शब्द का मतलब? भाई एक तो होता है आपका सक्रिय, एक होता है निष्क्रिय। सक्रिय हो गया यानी कि जो एक्टिव है। सक्रिय का मतलब क्या होता है, आप एक तरीके से समझ जाइए कि सक्रिय अगर मैं बात करूं या एक्टिव शब्द शायद सभी बच्चे समझते होंगे, तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं इस शब्द की, तो इसका अर्थ जो निकल के आता है वो आसारण साधारण भाषा में आता है जो एक्टिव न हो। यानी कि अगर मैं आपसे ये कहूं कि अगर आप लोगों का मैं उदाहरण लूं जो बच्चे इस समय देख रहे हैं, आप सभी को वोट देने का अधिकार नहीं है, लेकिन वोट देने का ये अधिकार नहीं है ना अभी, वो भी उम्र की वजह से है। अगर आप 18 साल या उससे बड़े हो जाएं और आपको फिर वोट देने का अधिकार ना हो, अब वोट देने से क्या होता है, इस भाव को समझना होगा। भाई वोट देने से क्या होता है, वोट आप दे रहे हो, आपने क्या एक बंदे को चुना, उस बंदे ने आगे जाके अपना नेता चुना, तो ऐसी प्रधानमंत्री, चीफ मिनिस्टर सब नियुक्त होते हैं, मंत्रिमंडल आती है, मंत्रिमंडल, कार्यपालिका, इन सभी के साथ मिलके क्या करती है, जिन स्कूल्स में आप पढ़ते हो उनका निर्माण होता है, जिस पॉलिसी के तहत आप पढ़ते हो, भाई एजुकेशन पॉलिसी होती है, एजुकेशन पॉलिसी है, है कि नहीं है। तो जैसे कि अब एक टेस्ट ऐसा आ गया है कि यार अगर आप ट्वेल्थ में हो तो आप केवल वो टेस्ट दीजिए और उसके बेसिस पे आपको हर जगह एडमिशन मिल जाएगा, है ना। तो इस तरीके की जो पॉलिसीज होती हैं, रिफॉर्म्स जो होते हैं, जो ठीक करना होता है, अमेंडमेंट जिनको हम बोल देते हैं, तो वो सारी चीजें कौन लाता है, आप लोगों के द्वारा चुने हुए लोग लाते हैं। तो बेसिकली इसी वजह से वोट देने को एक सबसे बड़ा काम समझा गया है, क्योंकि आप जिसको वोट दोगे या नहीं दोगे उसके बेसिस पर आपका देश जो है, है ना, आपका जहां आप रहते हो, जहां के आप नागरिक हो, वो काम करता है प्रॉपर तरीके से। तो इसी कारण से जो लोग वोट नहीं देते उनको हम ये बोल देते हैं कि यार ये निष्क्रिय है, एक्टिव नहीं है ये बंदे, कोई इंटरेस्ट नहीं है इन लोगों को, कौन जीत रहा है कौन हार रहा है, ठीक है। अच्छा, कई बच्चे अगर ये भाव निकाल रहे हैं, ये मीनिंग यहाँ से निकाल रहे हैं कि यार भैया ऐसा था क्या कि महिलाओं को, विमेन्स जो है उनको वोट देने में आ, क्या कहते हैं, एक्टिव नहीं थे क्या महिलाएं? भाई उनकी चॉइस की बात नहीं हो रही है यहाँ पे। इन्होंने, महिलाओं ने अपनी चॉइस के लिए, अपनी पसंद के हिसाब से ये नहीं चुना। ये उस समय के संविधान में था कि महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं है, तो ये फैसला महिलाओं का नहीं था बल्कि संविधान का था। इस चीज को समझ के रखना है, इस चीज को पकड़ के रखना है, भूलना नहीं है। आगे आते हैं, अधिकतर महिलाओं को शिक्षा से वंचित रखा जाता था। कुलीन और अमीर घरों की महिलाएं कॉन्वेंट में पढ़ती थी। पढ़ाई के बाद उनके परिवार वाले उनकी शादी कर देते थे, चाहे उनकी मर्जी हो या न हो। तीसरे स्टेट की महिलाओं को कड़ी मेहनत करनी पड़ती थी। वे घर चलाने के लिए फूल, फल या सब्जियां बेचती थी। कुछ महिलाएं दूसरों के घरों में चौका बर्तन का काम भी करती थी। इसके अलावा जो महिलाएं हैं वो घरों में भोजन पकाना या ये बाकी के बेसिक बेसिक काम किया करती थी। अच्छा, आतंक के शासन के दौरान महिलाओं के कई क्लब बंद किए गए और और कई महिलाओं को जेल में डाल दिया गया। आतंक का शासन किसका था? जैकोबिन का था आतंक का शासन, है ना। मैक्समिलियन आपका, सॉरी बेसिकली जो जैकोबिन था उसका था, है ना, उसी का था कि किसी और का था?
ठीक है, तो ये वाली चीज हो गई है हमारी, क्लियर है। अब पॉइंट आता है आगे की चीज का। जैसे कि अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर इस पैराग्राफ में ऐसी कोई मुश्किल वाली बात नहीं है जिसको समझने में दिक्कत आई। यहां पर इस पूरे की पूरे पैराग्राफ में हमने केवल एक ही बात रखी गई मुख्य रूप से कि भैया शिक्षा से वंचित था, शिक्षा से वंचित, और जो हमारी कुलीन और प्रथम वर्ग के थे उनको पढ़ाया तो जाता था, लेकिन पढ़ाने के बाद सीधे शादी कर दी जाती थी कि चलो भैया हमारा काम डन, शादी करो और जाओ। तो कुछ इस तरीके की स्थिति थी। तो बेसिकली ये क्या दिखा रखा है, ये दिखा रखा है महिलाओं की खराब स्थिति समाज में। इसके साथ एक और चीज आप लोगों को ध्यान ये रखनी होगी कि जरूरी नहीं है कि आप पूरा की पूरा इस चीज को, ठीक है, क्या हो कि आप पूरे की पूरे इस चीज को नोट करके चलें। ठीक, इसी के साथ बेटा एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब मैं आप लोगों की क्लास के बाद कमेंट्स देखता हूं, मुख्य तौर पे जो मिस हो जाते हैं या जो भी चीज होती है, यार उस कमेंट में ना कई ऐसे डाउट आ रखे होते हैं या कई ऐसी चीजें आ रखी होती हैं जो कि मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका होता हूं पुराने लेक्चर्स में। तो यार दो ही रीजन है इसको करने के, या तो पहली बार आप क्लास में आए हो, अंडरस्टूड है कि पहली क्लास है आपकी, अगर ऐसा है तो भी आपको पुरानी क्लासेस देखनी होंगी जाके, है ना, चाहे वो क्लास कहीं पर भी हो, कोई भी चैनल पे हो, किसी भी ऐप पर हो, कहीं पर भी हो, चाहे वो ऑफलाइन क्लास चल, देखिए ऑफलाइन क्लास में तो आप देख ही नहीं सकते हो, जो है भैया खेल सारा वही है। पर ऑनलाइन क्लासेस में तो ये हो जाता है ना कि यार जब मन करा तब देख ली, लाइव है तो लाइव देख ली, रिकॉर्डेड है तो रिकॉर्डेड देख ली। तो सवाल ये उठता है कि इस तरह की के क्लासेस में जब आप एक आगे के लेक्चर नंबर पे आते हो, उस स्थिति में आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि या तो आप पढ़कर आओ उस लेक्चर में, अगर आप अचानक से घूमते फिरते आ गए हो कि टहल रहे हैं, अरे यार ये क्या बैठक चल रही है जरा देखते हैं, नजर मारते हैं, घुस गए क्लास के अंदर। क्लास के अंदर घुसने के बाद पता चला कि अच्छा सोशल साइंस की क्लास है, इतिहास चल रहा है, अरे इतने लेक्चर नंबर आगे आ गए हैं, कैसे करेंगे भाई। अगर ऐसी स्थिति है तो इस स्थिति को बड़े आसानी से काउंटर करा जा सकता है। वो है कि या तो क्लास के बाद जाके अपने पुराने लेक्चर्स को देखो, एक दो दिन लगेंगे, लेकिन जो उसके बाद आप क्लासेस लोगे उसमें आप रेगुलर अगर आते हो तो घबराने की बात नहीं होगी। हाँ, फिर भी पुरानी क्लासेस देखी नहीं है, उठकर आ गए हैं, अरे भैया जरा ये बताना, अरे तो भाई चचा पुराने लेक्चर्स किस लिए हैं पड़े हैं आप लोगों के पास, क्यों पड़े हुए हैं पुराने लेक्चर्स आप लोगों के पास? हम कोई मतलब हमें कोई दिक्कत थोड़ी है कि भैया हम ऐसी शौकिया तौर पे आप लोगों के पास हर जगह वो लेक्चर्स आपके पड़े होंगे, है भाई, किस लिए हैं? इसीलिए हैं ताकि आप लोग ज्यादा बेहतर तरीके से चीजों को पढ़ सकें।
है ना। ठीक, तो इसमें नोट करने लायक कुछ नहीं है, एक रीडिंग आप रीडिंग आप कर सकते हैं इसकी, और इसमें कुछ नहीं है ज्यादा समझने की बात, सिर्फ इतनी है कि महिलाओं की स्थिति खराब थी। शिक्षा जो है वो मध्यम और सॉरी प्रथम और द्वितीय स्टेट में दे देते थे, तृतीय स्टेट की तो हालत और ज्यादा खराब थी। और जो प्रथम द्वितीय थे उसमें भी पढ़ा लिखाने के बाद केवल शादी करना एक मेन उद्देश्य रह जाता था। तो कुछ इस प्रकार की स्थिति थी महिलाओं की। और जो आतंक का राज था उस समय पर जो क्लब वगैरह खुले थे महिलाओं के, वो बंद करवा दिए गए। जो महिलाएं नहीं कर रही थी, थोड़ा विद्रोह कर रही थी, उनको जेल में डलवा दिया गया। तो इस तरीके की अप्रोच रखी गई। समय बीतने के साथ क्रांतिकारी सरकार ने महिलाओं की स्थिति सुधारने के लिए कई कानून बनाए। यानी समय बीता, लोग नए नए आए, कुछ में कहा कि यार महिलाओं के लिए कुछ करना चाहिए, कुछ अलग कानून बना दिए। कई सरकारी स्कूल बनाए गए और स्त्री शिक्षा को अनिवार्य किया गया। यानी कि अब जो स्त्री शिक्षा है, महिलाओं की जो शिक्षा है, सर्व शिक्षा अभियान महिलाओं के लिए चलाया गया एक तरीके से, जैसे भारत में चलाया गया ना सर्व शिक्षा अभियान, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो इस तरीके के वहां पर भी चलाए गए। अरे भाई चलाएंगे, वो बिल्कुल चलाएंगे। और लड़की की मर्जी के बगैर शादी पर प्रतिबंध लग गया। यानी कि जैसा हमारे संविधान में है कि अगर कोई बच्चा, पहली बात तो 21 के करीब समथिंग कर दी है अभी, उससे कम मुझमें शादी अब मानी नहीं जाती, मिनिमम एज अब इतनी कर दी है। पर उसके बावजूद भी अगर कोई करता है, करवा रहा है, तो उसमें उन दोनों लोगों की, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो, उनकी जो क्या कहते हैं, उनकी रजामंदी, उनकी जो पसंद है वो उसमें होना बहुत ज्यादा जरूरी है। नहीं पसंद आ रहा है तो ये नहीं है कि जबरदस्ती करवा दी है, चलो भैया करो और निकलो, है कि नहीं है, इस तरीके की अप्रोच नहीं है। तलाक को कानूनी दर्जा दिया गया और अब तलाक की अर्जी पुरुष या स्त्री कोई भी लगा सकता था। पहले ऐसा नहीं था, पर अब क्या कर दिया गया, महिलाओं की स्थिति सुधार रहे हैं तो भैया महिलाओं की स्थिति कैसे सुधर सकती है? शिक्षा से सुधर सकती है, स्वास्थ्य से सुधर सकती है, उसके बाद सुधर सकती है तो भैया शादी के मामलों को लेकर सुधर सकती है। तलाक से कई सारी चीजें बिगड़ती हैं, तो वो वाला पॉइंट भी हमारा आ जाएगा यहाँ पे। महिला है ना, महिलाएं अपनी मर्जी के अनुसार किसी भी हुनर के लिए ट्रेनिंग ले सकती थी, लेकिन वोट देने के लिए महिलाओं को अगले 200 वर्षों तक संघर्ष करना पड़ा। कब तक करना पड़ा? 200 वर्षों तक महिलाओं को संघर्ष करना पड़ता रहा, नहीं मिला उन्हें वोट देने का अधिकार। और अंत में आके महिलाओं को भैया देखो स्ट्रगल, फ्रांसीसी क्रांति, बच्चे कह रहे थे ना कि भैया फ्रांसीसी क्रांति अंत आते आते महिलाओं को मिल जाएगा अधिकार उनका, नहीं मिला था भाई। महिलाओं को 1946 में वोट देने का अधिकार प्राप्त हुआ। तो कायदे से क्या देखने को मिलता है कि जब भारत आजाद हुआ उससे करीब एक साल पहले ही यहाँ पर जो महिलाएं हैं, यहाँ की जो नागरिक लोग हैं, उनमें जो महिलाएं, स्त्री वर्ग जो है, उसको वोट देने का अधिकार 1946 में मिला। भाई कितना भयानक है भाई, कितना ज्यादा वेट उनको करना पड़ा। पेशेंस देखिए, धैर्य देखिए कि कितना जबरदस्त धैर्य है, कितना जबरदस्त पेशेंस महिलाओं में था। तो स्थिति देखिए कुछ कहाँ पे आके रुकी। तो जिन बच्चों ने गेस किया ना कि भैया फ्रांसीसी क्रांति के अंत होते होते मिल जाएगा, नहीं मिला भाई। फ्रांसीसी क्रांति तो 1799 में समाप्त हो गई थी, खत्म हो गई थी। और देखिए जरा 1946 में मिल रहा है यहाँ पे अधिकार वोट देने का इन्हें। समझे कि नहीं समझे? इसी वजह से कहता हूं कि पहले से तुक्का लगा के ना बैठो, थोड़ा सा वेट कर लो। चलो, दास प्रथा का उन्मूलन। अब जरा हमने महिलाओं की स्थिति जान ली, हमें पता चल गया कि महिलाओं को आजादी मिल चुकी थी, लेकिन करीब करीब 200 वर्ष बाद। आजादी से मतलब है वोट देने का अधिकार। दास प्रथा एक बुरी प्रथा थी। अरे भाई, दास प्रथा होती क्या है? दास प्रथा होती है जब आप अपने से गरीब तबके के लोगों को ले आते हो, चाहे वो लोग आपके खुद के समाज के हों, चाहे वो लोग किसी और समाज, किसी देश, किसी प्रांत से लाए गए हों, है ना। तो इसको हम बोलते हैं दास प्रथा। और इस प्रथा में क्या होता है कि इन सभी से स्लेव, यानी कि एक तरीके से इनको दास बना के अपना एक नौकर, पर्सनल नौकर बना के रखा जाता है कि भैया चलो ये मेरे जूते वहां रखो जाके, एक काम करो भैया ये तुम्हें पूरी रात भर बैठ के जागना है और क्या करना है, ये सारे के सारे कपड़े, सारी की सारी सफाई तुमको करके रखनी है, नहीं करोगे तो मार पड़ेगी, है, नहीं करोगे तो सैलरी नहीं मिलेगी, खाने को नहीं देंगे हम तुम्हें। तो कुछ इस प्रकार की दास प्रथा को देख, या दास प्रथा जो है वो हमें देखने को मिला था। अच्छा, इसी के साथ, अच्छा एक बच्चा और कह रहा है कि भैया क्या 1799 के बाद कोई क्रांति नहीं हुई क्या? अरे भाई, आप लोगों को पिछली ही क्लास में मैंने पढ़ाया था, जिस क्लास में मैंने ये स्पष्ट रूप से बताया था बोनापार्ट, नेपोलियन बोनापार्ट के बारे में बताया था। लेकिन अगर हम अपने सिलेबस के हिसाब से चले, हम अपने चैप्टर के हिसाब से चले, तो हमारा जो चैप्टर था उसका नाम है फ्रांसीसी क्रांति। अब फ्रांसीसी क्रांति हुई है हमारी कब भैया? सत्रहवीं अठारहवीं सदी में हुई है, यानी कि 1789 से 1799। तो हम बस उसी के आसपास ही हैं, हमारी कहानी उसी के आसपास घूम रही है। हम उसके आसपास की कहानियों को डिटेल में जान रहे हैं और आगे पीछे की कहानियों को थोड़ा थोड़ा छोटे उसमें जान रहे हैं, ज्यादा डिटेल में नहीं उतर रहे हैं। अब जो व्यापारी थे वो जो दास खरीदते थे वो कहां से खरीदते थे? अफ्रीका से खरीदते थे। और उन पर क्या है, उन पे एक मार्क बनाया जाता था और उन्हें जंजीरों में जकड़ा जाता था। अच्छा, ये मार्का है, इसको मार्क लिखेंगे भाई, मार्क, इस वर्ड को ठीक करिए, मार्क है, मार्क एक तरीके से मोहर लगा दी, है ना, मोहर लगा दी, स्किन पे लगा दी, बैक पे लगा दी, हाथ पे लगा दी। देखा होगा आपने पूरा बॉलीवुड की मूवीज में या टॉलीवुड की क्या कहते हैं जो दूसरी मूवीज आती है ना, टॉलीवुड की हो गई या ये सारी हो गई, तमिल तेल तमिल तेलुगु मूवीज, इनमें दिखाते हैं कभी दास प्रथा दिखा रखे तो एकदम गरम गरम उससे क्या कहते हैं पूरा की पूरा सिंबल बना दिया, मोहर लगा दी कि भैया अब तू हमारा है, अब भैया हमने तुझे क्या लिया है, गोद ले लिया है। फर्क सिर्फ इतना है कि अब हम तुझे अपने बच्चे की तरह नहीं पालेंगे बल्कि एक दास की तरह रखेंगे, एक स्लेव की तरह रखेंगे। कुछ इस प्रकार की स्थिति यहाँ पर इनकी पनप रही थी या इनकी ये स्थिति बन रही थी। जंजीरों में जकड़ के रख रहे हैं, साथ साथ जहाजों में ठूस कर इनको कैरेबियन द्वीपों पर भेजा जाता था। कहां भेजा जाता था? अटलांटिक, बेसिकली अगर इंग्लिश में हम बोले या प्रॉपर बोले तो अटलांटिक इसको बोल सकते हैं, के पार कैरेबियन द्वीपों पर इन्हें भेजा जाता था। इसी समुद्री यात्रा में 200 से 3 महीने लगते थे। कैरेबियन द्वीपों पर गन्ने, कॉफी और नील की खेती की जाती थी ताकि यूरोप की मांग को पूरा किया जा सके। बोर्दे और नानते जैसे बंदरगाह दास व्यापार के कारण ही फलते फूलते रहे थे। तो टेक्निकली हो क्या रहा है यहाँ पे, एक चीज हो रही है यहाँ पे कि अफ्रीका से ये लाते थे, कैरेबियन द्वीपों में लाते थे। अच्छा, कैरेबियन, इस चीज को समझने का सबसे बेहतरीन तरीका बताता हूं मैं। आप लोगों ने उन्हें देखा होगा, वेस्ट इंडीज की टीम देखी है? वेस्ट इंडीज क्रिकेट की बात अगर मैं करूं, फुटबॉल हॉकी वॉकी में तो पता नहीं, मेरे को भी ज्यादा आइडिया नहीं है, बट क्रिकेट का मुझे आइडिया है। वेस्ट इंडीज की टीम है, है ना। अब भैया वेस्ट इंडीज की जो है, अगर आप कहते हैं, जब हम देखते हैं कि भैया भारतीय दौरा है वेस्ट इंडीज का, या India tour of West Indies, कुछ इस तरीके के टाइटल हमें देखने को मिलते हैं। तो बेसिकली वो जहां जा रहे होते हैं वो यही कैरेबियन द्वीप होते हैं, है ना, कैरेबियन कंट्रीज। तो तो वहां के लोग जो हैं वो वहां के मूल निवासी नहीं है, टेक्निकल देखा जाए तो। वो जो लोग हैं वो अफ्रीका से लाए गए दास प्रथा के जो झेले हुए तड़पाए हुए लोग थे वही हैं। फर्क क्या है, अब कई पीढ़ियां अब निकल गई हैं तो अब वहां पर कल्चर उनका अपना एक अलग डेवलप हो गया है और उस कल्चर के तहत वो उसी तरीके से सारी चीजों में एक्शन अपने लेते हैं। क्लियर है? यहां तक सभी को क्लियर हो गया होगा, ठीक है, क्लियर है। अच्छा, अब बात यहां पर हम करते हैं, हमने अब तक किसके बारे में बात कर ली, हम दास प्रथा के बारे में भी बात कर चुके हैं, दास प्रथा। लेकिन दास प्रथा के बारे में यहां पर अभी एक पॉइंट और रह रहा है हमारा, जो है फ्रांस में दास प्रथा की आलोचना होने लगी।
फ्रांस के लोगों ने कहा कि यार ये अच्छी बात नहीं है, ये कुछ गलत है, गलत फील आ रहा है, दिल भारी हो रहा है यार इस तरीके से दास प्रथा को कंटिन्यू रखते हुए। और दास प्रथा में शामिल व्यवसायियों के डर से नेशनल असेंबली इस मामले पर कोई भी कानून लेने से बचती थी। भाई ये आप अच्छी तरीके से जानते होंगे कि किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए, चाहे वो भारत हो, पाकिस्तान हो, चाइना हो, अमेरिका हो, यूरोप हो, यूरोपियन कंट्री कोई भी हो, ऑस्ट्रेलिया हो, न्यूजीलैंड हो, कोई भी हो, हर जगह की कंट्री अगर चलानी है आपको तो वो वहां के व्यवसायियों से चलती है, यानी कि बिजनेसमैन जो होते हैं उनसे चलती है। यहां तक कि जो पॉलिटिक्स है, हमारी राजनीति है, उनके पास भी पैसा कहां से आएगा? आम नागरिक के पास कितना पैसा नहीं है, बिजनेसमैन के थ्रू इनके पास आता है और बदले में ये जितनी सरकारें होती हैं या होती हैं, इनको कुछ ना कुछ जरूर देती है। ठीक है, प्रॉफिट कहीं ना कहीं इनका होता है, तभी इस तरीके से इन्वेस्ट होता है। तो भैया उन्हीं व्यवसायियों से जिनसे नेशनल असेंबली या उनको पैसा आता था या जो भी इनके पास अर्निंग आती थी वो नहीं ले सकती थी इनके अगेंस्ट एक्शन। जब जैकोबिन के हाथों में सत्ता आई तो उन्होंने फ्रांसीसी उपनिवेशों में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया। तो ऐसा नहीं है कि जैकोबिन का शासन जो है पूर्ण रूप से आतंक का ही शासन था। ठीक है, कई हमने नियम पढ़े, कई रूल्स पढ़े जो उसने बनाए, नहीं आए लोगों को पसंद, लेकिन कई काम उसने बहुत बढ़िया भी करे। जैसे पहला काम तो यही हो गया कि भैया प्रतिबंध लगा दिया। यहां तक कि जो हम नियम वाली क्लास में कर रहे थे, हमने नियम मैंने आपको बताए थे कि भैया क्या कायदे कानून है, उसमें भी कई सारी चीजें मुझे तो बड़ी पसंद आई। मैंने कहा यार ठीक है, होना चाहिए ये चीज। अंत में 1848 में फ्रांसीसी उपनिवेशों से दास प्रथा समाप्त हो गई। तो बेसिकली कब हुई दास प्रथा का एंड? कब हुआ? 1848। तो बेसिकली दास प्रथा जो है वो पहले खत्म हो गई थी और महिलाओं को अधिकार अभी भी नहीं मिला था, मिला जाके उनको 1946 तक। क्लियर है? अब अंत हमारा आ चुका है भैया चैप्टर का और अब हम निष्कर्ष पे आ चुके हैं। निष्कर्ष को हम बोलते हैं समरी, यानी कि अब हम क्या कर रहे हैं, सब कुछ कंबाइन करके छोटे से शब्दों में, कम से लाइनों में हमारे चैप्टर को बांध रहे हैं। आधुनिक इतिहास में फ्रांसीसी क्रांति को एक अनूठी घटना के रूप में देखा जाता है। क्यों? क्योंकि इसका जो प्रभाव था वो केवल फ्रांस के समाज पर नहीं पड़ा, बल्कि आज लोकतंत्र की जो नींव खड़ी हुई है अधिकतर देशों में, या अगर हम भारत की ही बात कर लेते हैं या अन्य राष्ट्रों की बात करते हैं, तो इसके अंदर जो लोकतंत्र की नींव है या जितने भी स्ट्रक्चर थे, इन सभी में फ्रांसीसी क्रांति का एक बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही बड़ा योगदान हमें देखने को मिलता है भैया। और फाइनली इसी के साथ हमारी जो क्लास है भाई वो दी एंड होती है, यानी कि चैप्टर का अंत हो चुका है। अब क्या होगा, अब अगर कुछ होगा तो वो होंगे हमारे क्वेश्चन आंसर्स।
ठीक है, तो कोशिश करेंगे कुछ उसके बीच में अलग अलग से कुछ नई नई चीजें लाने की कोशिश करेंगे कि जो प्रश्न ले आए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। चलिए तो बेटा अब मैं हमारी इस क्लास को समाप्त करता हूं। मैं आशा करता हूं कि आप सभी बच्चों को हमारी क्लास पसंद आई होगी और आप लोगों के कमेंट्स पे अवश्य ध्यान दिया जाएगा। तो ज्यादा कूद फांद नहीं करनी है, उछलना उछलना नहीं है, रोना वोना नहीं है, ठीक है। चलिए बच्चा पार्टी, फिर मुलाकात होगी आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। Bye bye.